हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद की बुक class-8 की हमारा इतिहास और नागरिक जीवन, जिसमें हमारा इतिहास जो है वो कंप्लीट हो चुका था और अब यहाँ पर हम जो देखने वाले हैं वो लेसन नंबर टू यानी कि नागरिक जीवन का लेसन नंबर टू यहाँ पर देखेंगे। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि कैसे हम अपने देश की सुरक्षा करते हैं और उस सुरक्षा के लिए किन किन लोगों को तैनात करते हैं, उनका क्या पद होता है, इन सब की चीज़ें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। स्वतंत्रता के बाद देश की आज़ादी को सुरक्षित रखने के लिए आवश्यक था कि देश की सैन्य शक्ति को मजबूत किया जाए। आज़ादी के तुरंत बाद पाकिस्तान द्वारा किए गए आक्रमण से हमें और सतर्क कर दिया गया। अतः सेना को आधुनिक बनाने, सैन्य बल की संख्या बढ़ाने तथा सेना की नई ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सैन्य अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किए गए। विश्व में हथियारों की होड़ होड़ ने देश को आधुनिक हथियारों के विकास के लिए मजबूत किया, जिससे परंपरागत युद्ध प्रणाली के साथ साथ युद्ध के नए तरीकों तथा सुरक्षा के प्रबंध किए गए। सेना के तीनों अंगों जल, थल, वायु को भी अधिक शक्तिशाली बनाया गया। अब सैन्य संगठन देखते हैं तो भारतीय सेना का सर्वोच्च सेनापति यानी कि कमांडर राष्ट्रपति है, किंतु देश की वास्तविक सुरक्षा का दायित्व मंत्रिमंडल पर होता है। मंत्रिमंडल की ओर से रक्षा संबंधी मामलों पर विचार विमर्श करने के लिए उच्च स्तरीय समिति है, जिसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। रक्षा मंत्री और रक्षा मंत्रालय इसके कार्य का संचालन करता है और सेना के तीनों अंगों के कार्यों की निगरानी रखता है। आपने गणतंत्र दिवस के अवसर पर टेलीविज़न के टेलीविज़न में सेना के तीनों अंगों यथा जल, थल, वायु सेना का मार्च पास्ट देखा होगा। अब हम इनकी बातें यहाँ पर सेना को जानते हैं। तो तीन भागों में है और हमारी सेना सभी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये दिल्ली में है। और भारतीय थल सेना पांच कमानों में विभाजित है, पूर्वी, पश्चिमी, पूर्वी, उत्तरी, दक्षिणी और केंद्रीय। थल सेना में कई प्रकार की सेनाएं हैं, जैसे इन्फेंट्री, तोपखाना, आर्मी मेडिकल कोर और आर्मी शिक्षा कोर इत्यादि। आगे भारतीय नौसेना को जल सेना भी कहते हैं। ये तीन कमानों में विभाजित हैं, पश्चिमी कमान, पूर्वी कमान और दक्षिणी कमान। नौसेना के भारत में दो बड़े बेड़े हैं, पूर्वी बेड़ा और पश्चिमी बेड़ा। आगे है भारतीय वायुसेना में इस समय चार कमानें हैं, पश्चिमी वायु कमान, पूर्वी वायु कमान और प्रशिक्षण कमान और रख रखाव कमान। आगे देखते हैं, जल सेना अध्यक्ष को जनरल कहते हैं, नौ अध्यक्ष को एडमिरल कहते हैं, वायु सेना अध्यक्ष को एयर चीफ मार्शल कहते हैं। तो सबके सब जो हैं एक किस्म से थल सेना के सेनाध्यक्ष जनरल, नौसेना के एडमिरल और वायु सेना अध्यक्ष के एयर चीफ मार्शल। आगे देखते हैं, इन सशस्त्र सेनाओं में भारत का कोई भी नागरिक भर्ती हो सकता है। महिलाओं को भी अल्प सेवा यानी कि कमीशन में भर्ती किया जाता है। जिन शाखाओं में महिलाओं की भर्ती की जा सकती है, इसमें से कुछ प्रकार इस प्रकार हैं। थल सेना की सिग्नल सेवा कोर, इंजीनियर शिक्षा कोर, आयुध कोर तथा गुप्तचर शाखा में। दूसरा है नौसेना की सभी शाखाओं में, वायुसेना की उड़ान, वैमानिकी, इंजीनियरिंग, शिक्षा प्रशासन, लेखा तथा मौसम विभाग में। इन सब में महिलाएँ यहाँ पर हो सकती हैं। आगे देखते हैं, सेना में भर्ती होने से पहले एक चयन परीक्षा ली जाती है, जिसमें उत्तीर्ण होने के लिए आपको प्रशिक्षित किया जाता है। सैन्य प्रशिक्षण के लिए देश में अनेक प्रशिक्षित संस्थान हैं। इसमें से National Defence Academy, Indian Military Academy, Officers Training Academy और नेशनल डिफेंस कॉलेज प्रमुख हैं। आधुनिक युग में नए नए अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग होने लगा है। दूरगामी मिसाइलें तथा परमाणु बम के आविष्कारों से आक्रमणों का खतरा और भी बढ़ गया है। भारत में भी परमाणु बम बनाने की क्षमता प्राप्त कर ली है तथा अनेक प्रकार की मिसाइलें तैयार की गई हैं। इनका उद्देश्य आक्रमण के समय अपने देश की रक्षा करना है। सुरक्षा संबंधी वैज्ञानिक उपकरणों के निर्माण तथा प्रक्षेपास्त्र प्रशिक्षण में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का योगदान उल्लेखनीय है। आगे देखते हैं, अपने गाँव या नगर की सुरक्षा कौन करता है, तो यहाँ पे लिखना है, इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। जिस प्रकार हम अपने गाँव एवं घर को सुरक्षित रखते हैं, उसी प्रकार देश को सुरक्षित रखने की आवश्यकता भी पड़ती है। इसके लिए विभिन्न प्रकार के संगठन तैयार किए गए हैं। अब ये संगठन क्या हैं, आइए इनको देखते हैं। सेनाओं के पुनर्गठन तीन अंगों के अतिरिक्त कुछ अन्य संगठन हैं जो देश की सुरक्षा के लिए कार्य करते हैं। देश के अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं पर स्थायी रूप से चौकसी का कार्य करता है, जिसको सीमा सुरक्षा बल यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स नामक संगठन करता है। समुद्र तट की सीमाओं की सुरक्षा में सुरक्षा में तट रक्षक यानी कोस्ट गार्ड है, संगठन कार्य करता है। इसके कार्यों में रक्षा प्रतिष्ठानों की रक्षा करना, तस्करी रोकना तथा खोज बचाव के दलों का गठन करना मुख्य है। तीसरा मुख्य महत्वपूर्ण उद्देश्य प्रादेशिक सेना है। यह नागरिकों का एक संगठन है। इसमें देश की सुरक्षा के कार्य में भाग लेने के इच्छुक नागरिक अपने खाली समय में सैन्य प्रशिक्षण ले रहे हैं। चौथा संगठन जो है नेशनल कैडेट कोर यानी कि एनसीसी, इसमें बालकों के साथ बालिकाओं का भी डिवीज़न है। एनसीसी में प्रशिक्षण विश्वविद्यालय, स्नातक उपाधि कॉलेज, महाविद्यालय, अन्य स्कूलों में दिया जाता है। इसी प्रकार उच्च प्राथमिक विद्यालयों में स्काउट और गाइडिंग के प्रशिक्षण की भी व्यवस्था है। आगे हम बात करेंगे केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सी I S F एक अर्धसैनिक बल है जिसका मुख्य कार्य सरकारी कारखानों एवं अन्य सरकारी उपकरणों की सुरक्षा प्रदान करना है। इसके अतिरिक्त देश की आंतरिक सुरक्षा, विशिष्ट लोगों की सुरक्षा, परमाणु संस्थान, ऐतिहासिक धरोहरों आदि की भी सुरक्षा करता है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस भारत के केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में सबसे बड़ा है। ये भारत सरकार के गृह मंत्रालय के तहत काम करता है। सी आर पी एफ की प्राथमिक भूमिका पुलिस कार्यवाही में राज्य संघ शासित प्रदेशों की सहायता, कानून व्यवस्था और आतंकवाद विरोध में निहित है। रैपिड एक्शन फोर्स केंद्रीय रिजर्व पुलिस वर्ग की शाखा है जो दंगों एवं भीड़ पर नियंत्रण करती है। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड गृह मंत्रालय के निरीक्षण में काम करती है और इनका मुख्य कार्य जो है विशिष्ट व्यक्तियों की रक्षा, बंधकों का बचाव, महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों और आतंकवादी खतरों से सुरक्षित करना है। शांति काल में सेनाओं तथा सहायक संगठनों की आवश्यकता उस समय पड़ती है जब देश पर किसी प्रकार का आंतरिक संकट आता है। आगे देखते हैं नागरिकों के कर्तव्य। हमारे सैनिक युद्ध के समय तथा अन्य अवसरों पर देश की सुरक्षा के लिए अपना बलिदान करने को सदा तत्पर रहते हैं। कितने ही सैनिकों ने देश के लिए अपने प्राण न्यौछावर कर दिए और उनकी वीरता और त्याग की गाथाएँ आज भी सराही जाती हैं। अतः हम सभी लोगों को सैनिकों का सम्मान, रिस्पेक्ट करनी चाहिए और उसके परिवार परिवारजनों के कल्याण के लिए हर प्रकार के उपाय करने चाहिए। युद्ध हमेशा नहीं होते, परंतु इसका खतरा तो हमेशा ही बना रहता है। देश के रक्षा में विघ्न डालने वाले तत्वों पर कड़ी निगाह रखने में नागरिकों का सहयोग परम आवश्यक है। सैनिकों के सम्मान में प्रत्येक वर्ष जो है सात दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाता है। भारत की विदेश नीति यानी फॉरेन पॉलिसी इन इंडिया, इसके बारे में देखते हैं। किसी भी देश की विदेश नीति का उद्देश्य अपने देश के हितों की रक्षा करना है। सबसे पहले वो है अपने पड़ोसी देशों की ओर देखता है और उनके साथ मित्रता एवं सहयोग का भाव रखना चाहता है।
इसके साथ ही वह विश्व के सभी देशों की स्थिति को जानने का प्रयास करता है, उसी के आधार पर अपनी विदेश नीति निश्चित करता है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत स्वतंत्र हुआ। उस समय विश्व दो गुटों में बढ़ चुका था। एक गुट का नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका तथा दूसरे गुट का नेतृत्व पूर्व सोवियत संघ कर रहा था। दोनों ही गुट अपनी शक्ति बढ़ाने और स्वतंत्र राष्ट्रों को अपने गुट में मिलाना चाहता था। और उसी समय क्या आता है, एक गुट निरपेक्ष बनाया जाता है जिसको नॉन अलाइनमेंट कहते हैं। विश्व की ऐसी परिस्थितियाँ देखकर हमारी सरकार ने यह अनुभव किया कि बिना किसी गुट में सम्मिलित हुए सभी देशों के साथ मैत्रीपूर्वक संबंध बनाए जाएँ। इसलिए भारत ने शांतिपूर्ण एवं स्वतंत्र विदेश नीति अपनाने का निश्चय किया। शांतिपूर्ण एवं स्वतंत्रता की यह विदेश नीति ही गुट निरपेक्षता की नीति में बदल गई। गुट निरपेक्षता का अर्थ है कि भारत ना तो किसी गुट में शामिल होगा और ना ही किसी देश के साथ सैनिक संधियाँ करेगा। यह स्वतंत्र एवं निष्पक्ष रूप से अपना कार्य, अपना निर्णय लेकर कार्य करेगा। पंचशील की बात करें तो देश के प्रथम प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने युद्ध के स्थान पर शांति को महत्व देते हैं। वह सभी राष्ट्रों की स्वतंत्रता एवं समानता के समर्थक थे, इसलिए किसी भी राष्ट्र के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने के विरुद्ध थे। इस उनके इन्हीं विचारों में 1954 में पांच सिद्धांत बनाए गए, जिन्हें पंचशील नाम से भी जाना जाता है। ये विदेश नीति के आधार पर ये सिद्धांत इस प्रकार है। नंबर एक है, एक दूसरे की राज्य सीमा एवं उनकी संप्रभुता का सम्मान किया जाए, एक दूसरे के भूभाग पर आक्रमण ना किया जाए, एक दूसरे के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप ना किया जाए, समानता और परस्पर लाभ को ध्यान में रखा जाए, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की भावना का पालन किया जाए। जहां हम एक दूसरे देश की एकता एवं प्रभुसत्ता का सम्मान करते हैं, वहीं अपने देश की रक्षा को भी विशेष महत्व देते हैं। भारत की विदेश नीति का यह भी सिद्धांत है कि अंतर्राष्ट्रीय विवादों का हल शांतिपूर्ण ढंग से हो। हमारा संविधान भी अंतर्राष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाने के लिए निर्देशित करता है। इसके अतिरिक्त भारत ने सदा ही स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करने वाले राष्ट्रों का समर्थन किया, जैसे दक्षिण अफ्रीका, इंडोनेशिया, अल्जीरिया, अंगोला और बांग्लादेश। निशस्त्रीकरण का, निशस्त्रीकरण की यहाँ पे बात कर लेते हैं तो विश्व में शांति बनाए रखने के लिए हमारे देश ने निशस्त्रीकरण यानी शस्त्रों को कम करने की नीति का समर्थन किया। शस्त्रों की होड़ में युद्ध की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। विश्व को विनाश से बचाने के लिए भारत ने आणविक शक्ति का घोर विरोध किया। भारत का विचार है कि यदि शस्त्र एवं सेना में अधिक व्यय न किया जाए तो विश्व में तनाव कम होगा। इसके अतिरिक्त निशस्त्रीकरण से जितने धन की बचाव होगी उससे उसका उपयोग जन कल्याण के कार्यों में हो सकेगा। ये था निशस्त्रीकरण की नीति। अब आगे बात करें भारत का विश्व शांति में सहयोग। तो जब भारत जब से संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना है, वो लगातार उसे अपना सहयोग प्रदान करता रहा है। संयुक्त राष्ट्र संघ के निर्देशों के पालन में ही कोरिया के संकट के समय भारत ने डॉक्टरों का एक दल जो है भेजा था। कांगो में संयुक्त राष्ट्र संघ के साथ अपनी सैनिक टुकड़ियाँ भी भेजी थी। भारत की विदेश नीति गुट निरपेक्षता, पंचशील, निशस्त्रीकरण की नीति का समर्थन करती है। साथ ही संयुक्त राष्ट्र संघ, राष्ट्रकुल, दक्षेस, आसियान जैसे संगठनों के माध्यम से विश्व शांति एवं सुरक्षा बनाए रखना भी भारत की विदेश नीति का उद्देश्य था। यहाँ पर कुछ टर्मोलॉजी है जो देख लेते हैं। परमाणु परीक्षण मतलब परमाणु शक्ति की जांच के लिए किए जाने वाले प्रयोग परमाणु परीक्षण है। निशस्त्रीकरण मतलब विनाशकारी अस्त्र शस्त्रों का प्रचुर मात्रा में संग्रह न करना निशस्त्रीकरण है। तो ये था लेसन नंबर टू नागरिक जीवन का, class-8 का। तो आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।